हालो फ्रेंड्स ओस्टेट क्लास रे आपण मानको पूनी थरे स्वागत्त फ्रेंड्स आजी वीडियोर आमें डिसकस करीबा टाप MCQ प्राटिस अप साउंड चाप्टर ठीक ची तो आपण माने जदी आमार फिजिक्स सिलावस्वाइस क्लासेश को एपपरजन जाए देखी परिवे साउंड चाप्टर ठीयोरी क्लास मद डे अबलेबल अची ठीक ची तो चेठी है आपण में प्रत्त में देख आंतु की बली भाब आम्म साउंड चाप्टर को एक्स्प्लेण करीची अपण मान भला भाबर जानी परिवे ता परिए आसंतु आमें सेही जो करीदल डिसकोस सा अनुजय आमें के तेटा MCQ प्राटिस करीबा जोटाइ कि आपणकर एक्जामरे प्राया असीबा तो चल्लाँ तु प्रथम कोस्चिन आरमें आरम्ब करीबा देखां तु What type of waves are sound waves तो एटी कोस्चिन दला What type of waves are sound waves तो आमें जेटला डिसकोस करते छेटे पडितिले कि सब्भू sound वे आमरा longitudinal wave रही थाई तो देखां तु longitudinal wave आमरा इच अप्शन B रहे तो आप्शन B है जो आमरा right answer ठीक अचि देन दुनोबर कोस्चिन को जिबा देखां तु Which of the following is or are not application of ultrasonic wave तो किया उटी आमरा ultrasonic wave रहा अप्प्लिकेशन नुँ है ठीक अचि तो देखां तु charity condition देला for measuring the depth of C option B देला आमरा in sterilizing of a liquid then in ultrasonography or in sterling a needle ठीक अचि तो आठी आमरा charity condition देला option गुडिक मदे देखीने आन्थ तो देखां तो option A आमरा देला बोथ A, B and only B option B रे only D option C बोथ C and D और option D only B ठीक अचि तो देखां तो आमरा जेते आमरा discuss करूँ थिले ultrasonic wave बीसर्च येठाम application बीसर्च डिट्टिली कही थिली ठीक अचि चालांच विड़ा कुड़ा कुड़ा सम्माप्रे जाने देमा जोदे डिट्टिली जाने याग चाल्च विड़ा थि ताने डेस्केप्स अन्वे थिवा sound chapter 3 classic उजाई देखी पारीवे देखांतु जेते बड़ा आमरा डिस्कोस कुर्टिले application ultrasonic wave शेठी आमरा आस्टोला first अच्टोला sending signal then आस्टोला आमरा measuring depth of sea then आस्टोला machinery part of chlor आस्टोला ठीकाची then आस्टोला removing of lampshot from chimney factory शेठागोट आस्टोला then आमरा आस्टोला sterilizing of liquid and in ultrasonography ठीकाची ता आमरा सेठी एई गुड़ी को थिला आमरा application of ultrasonic wave तो देखांतु एठी आमरा option जोड़ा देला first condition time मध्या applicable रहुची second condition मध्या applicable रहुची third condition मध्या applicable रहुची तो देखांतु चार नमर condition दे आमरा applicable होयो नहीं stilling of a detail तो देखांतु आमरा option B एट देदला only D जोड़ा की ultrasonic wave application नो है ठीकाची then option B आमर है जिवा right answer देखांतु चाला जिवा तिनी नमबर question को देखांतु तिनी नमबर question दला what is the speed of sound in air ठीकाची आमरा ठीकाची आमरा ठीकाची डिसकास करते ले किबड़ा आमरा sound calculation करा जाए speed रहुची तो एठी माय बदे डिसकास करूँन्नी ब्रिफल आपणू कोही दकुचे केबड़ा मन रख्या पाई आमरा speed of sound in air जोटा आमरा जटा आमरा जटते वोड़े 0 degree Celsius थाए जटते वोड़े अमरा जटता है 3.32 meter per second ठीकाची तो आमरा 3.32 meter per second देखांत अप्शन B तो आप्शन B हेजमा राइटां सा तो आपणू कोही रखुची आपणूका एग्जामरा मद आसी पार एक कोस्चीन दे जटते वोड़े जटे कोस्चीन आसीला की जटते वोड़े आमरा air 20 degree Celsius थेट्थे वोड़े आमरा sounder speed थेट्थे होवा ठीकाची तो शेट्थे मन रख्योए चारनाबर कोस्चीन को जिबाम है चारनाबर कोस्चीन काण दला what will be the effect of temperature on speed of sound ठीकाची तो अमरा काण हब temperature effect speed of sound तो देखाँ तो option a the speed of sound decreases with the increase of temperature of the medium then the speed of sound decreases with the decrease of temperature of the medium then the speed of sound increases with the decrease of temperature of the medium The speed of sound increases with the increase of temperature of the medium ठीक होची, तो आमाजेते वोले डिस्कॉस करू थिले Speed of sound भी सहरे सेठी हैं डिस्कॉस करू थिले कि the speed of sound आमारे increasing of temperature of the medium medium रा temperature रावन सहरे sound आ इनिक्रीज है थाए तेखां तु जोदि आमे speed of sound AR जोदि आमारे increase हैला, मनकर आमारे increase हैला 0.61 meter per second जोदि increase हैला then temperature must be increase है जोब आमारे 1 Celsius ठीक होची तापण को मनिर की वार इजी है जोब कि आमारे ताले right answer की है जोब देखां तो आमारे option data है जो right answer कि आमारे speed of sound आ इनक्रीज होब जयत्ते विले आमारे temperature of medium आ इनक्रीज होब ठीक होची then जी आ पांचनावर कोस्षिन को देखां तो पांचनावर कोस्षिन स्क्रीन रहा पन करो name the characteristic of the sound which distinguish a sharp sound from a grave or dull sound ठीक होची तामको एटी कहिला की characteristic of sound टाकम mention करिया पोडिब जोब आ कि आमारे distinguish करता है sharp sound to dull sound ठीक होची अप्सान गोडिको देखीने होँतो प्रत्तामे intensity echo peach resonance तो आमार राइट आंसार ही जीवा option C peach ठीक होची तो जट्वला आमें peach कोथा discuss करतेले सेठ्वे आमें discuss करतेले कि peach होची आमारे गोटे characteristic of sound ठीक होची जोड़ाके आमारे डिस्टिंग्वीश करे sharp और shrill sound प्रमे ग्रेव और dull sound तो एटी जोदि आमारे peach होची आमारे दरकी जी कोष्टी नासला तामें किपड़ी हांडल करीवा देखां तो मनेरों के तामें तो गोटे sentence एटी आमारे peach टा सबू बड़ा कोस्चन को Due to which phenomena sound is heard at longer distances in nights than in day ठीक ची तो क्यों फेनोमेनान अनुसारे आमारो sound टा longer distance राती रे सुबे दिन आपे क्यारे ठीक ची ताम राइट आँसर ही जिवा रिफ्रेक्षन तो रिफ्रेक्षन जोगू एपली आबर है थाए कणाई थाए जी तो आमारो रिफ्रेक्षन होई थाए sound आमार longer distance रे सुबी थाए राती रे दिन आपे क्या ठीक ची तो शातनाबर कोस्चन को जिवा वेन्ने motor boat इने sea travels faster than sound then waves just like suck waves are produced on the surface of water these waves are called तो आमको कणको आजाई सी waves गुडिकू देखां तो option A आमरो suck waves then doppler waves then refracted waves then bow waves ठीक ची तामरो कण जेते वळला आमरो motor boat शीरे travel करे faster than sound जेते लो ट्राभेर करे ठीक ची येटा आमरो suck wave परी produce है थाए ठीक ची किन्तु एगुडिकू आमें कही थाऊ bow waves तामरो suck को ये प्रोड्यूस है इते सर्फेस हो पाट्टर रहे ठीक ची किन्ता काम सॉक स्वेब कुआ जाए नाही ताक कामें कहू bow waves ठीक ची मन रखी बे ताक कुआ जाए आमरो bow waves चला आम तु आठा नामरो कोस्चिन को जीबा what is intensity of sound तामा theory class रहे अल्रेडी डिस्कास करी ची intensity of sound कोई ले काण जामें डिस्कास करी थीले intensity of sound टामरो inversive proportional हाव square of distance between them आव deity proportional हाव square of amplitude of vibration ठीक ची तो देखांतू option A देला option B option C बोथ A and B ठीक ताम राइट आंचे रहे जो बोथ option A and B clear देनासी वा नान नमबर कोस्चिन को देखांतू नान नमबर कोस्चिन काण देला what is the unit of loudness ताम एटे पडितिले अमारा unit of loudness जत्ते वोड़ा आमें कहू तो आपको आमें bell रेमोदे प्रकास करी पारीबा phone रेमोदे प्रकास करी पारीबा decibel रेमोदे प्रकास करी पारीबा ताम राइट यांसार आमरा है जिवा all the above ताको टीके भलवा परे बुजीवा दक्कांतू जत्ते मले आमें sensation हुए sound आमरा ear टा आमरा measure करी था sound कूँ टाइपर sound आमें चोनू ठीक अचि then loudness आमरा depend कर थाई intensity of sound and sensitivity of the ear परे ठीक अचि ताला आमरा loudness आमरा bell आकार प्रकास करा आजे जो उड़ार practical unit loudness हुचे decibel ठीक अचि बाद आको db आकार मद्यों लेखा जे थाई जोड़े कि आमरा bell रो 1 by 10th तारा bell रो थाई ठीक अचि तारा आमरा अनादर यूनिट मद्यों फोन बोली को आजे तारा आमरा राइट आंसर है जिवा अल्दी एप आप क्लियर तारा आमरा आमरा जिवा लास्ट कोस्चिन कू देखांतू which of the following statement is or are correct about longitudinal mechanical webs तारा आमरा longitudinal mechanical webs भी सरे डिसकास करे थी ले ठीक होची चेठी आमरा कोण पड़ित ले कि देतरोला आमरा longitudinal sound आउ audible waves ता sensitive हुए human ear कू तारा आमरा जेनरेट हुए vibrating bodies like turning fork आमरा टोर्निंग फर्क करते example लोबा तारा आमरा vibrating होई था है ठीक होची तारा भोकल कोड यूड़ी को सोब आमरा vibrate हे था है infrasonic waves are produced by source of bigger size such as earthquakes, volcanic eruption, ocean waves, etc so human ear cannot detect ultrasonic waves but dog, cat, bat all detect these waves ठीक होची bat not only detect but also produce ultrasonic waves तारा आमरा bat के बोलो detect करना था है ठीक होची bat कोई ले बादोरी ठीक होची ले तारा आमरा ultrasonic wave मना से produce करे था है तो देखांतो अप्शन गोडिको देखी ने अथा परत्तम द्लांग डिचुनेल अग mechanical waves which lie in frequency range 20 hertz to 20,000 hertz are called audible or sound waves ठीक होची ये तामरा ही बादो correct द्लांग डिचुनेल अग mechanical waves having frequency less than 20 hertz are called infrasonic ठीक होची ये तामरा ही पारिबा द्लांग डिचुनेल मेकानिकाल waves having frequency greater than 20,000 hertz are called ultrasonic wave ठीक होची ये मद्ध ही पारिबा तेनु आमरा राइट यांचर ही जिवा अल अब दी एबाबार correct ठीक होची तो फ्रेंट जदी वेडियोटिया पणको भल लागीची जिरो क्लास्टी ताहला पण वेडियोटिकुस जल्दीरू अधिकारू अधिका सेयर करोतु एबाम लाइक मध्य करोतु ठीक होची पनी देखाव नेक्स्ट क्लास रे जय जगरनात